जिस तरह से हमें अपने घर को चलानी के लिए एक बज़ट की जरूरत होती है उसी तरह से देश को चलानी के लिए भी बज़ट की जरूरत होती है हम अपने घर का जो बज़ट बनाते हैं वो आमतोर पर एक महिने का होता है लेकिन देश के लिए जो बजट बनाया जाता है वो साल भर के लिए होता है हम अपने घर के बजट में हिसाब किताब लगाते हैं कि इस महीने हमने कितना खर्च किया और कितना कमाया उसी तरह, देश का बजट जो होता है, वो हर साल वितमंत्राले में वितमंत्री द्वारा पेश किया जाता है। इसमें साल भर के खर्च और कमाई का लेखा जोखा होता है। साल 2024-25 का बजट एक फरवरी 2024 को पेश होने की उमीद है। इसके लिए वित्मंत्राले ने 10 अक्टूबर से वित्वर्ष 2024-25 के बजट किनी प्री बजट मीटिंग्स के शुरुआत की। ये मीटिंग्स 14 नवंबर तक चलिए। अलग-लग मंत्राले के साथ बैचको में वित्मंत्राले 2023-24 के शंशोधित अनुमान और 2024-25 के बजट अनुमान को अंतिम रूप देगा। इस बार का बजट काफी एहम होने वाला है। दरसल साल 2024 में देश में लोकसवाद चुनाओ होने वाले हैं। ये मोदी सरकार 2.0 का आखरी बजट होगा। वहीं वित्मंत्री निर्मला सीता रवन का छटा बजट होगा। उन्होंने जुलाई 2019 में पहला फुल बजट पेश किया था। अंत्रिम बजट में लोका कुल भावना घोशनाई करने का रिवाज नहीं है। लेकिन माना जा रहा है कि मोदी सरकार इस अंत्रिम बजट में लोकसवाद चुनाओ से पहले वोटरों को लोभानी के लिए लोकालों भावना घोशना भी कर सकती है। पिशली बार 2019 में जब मोदी सरकार ने अंत्रिम बजट पेश किया था। तब उसमें प्रधानवंत्री किसान सम्मान योजना लाने का एलान किया गया था। जिसका मोदी सरकार को जबरदर्श चुनावी फाइदा भी मिला था। देश में महंगाई चरम पर है। तो इसके चलते आम लोगों से लेकर मध्यम वर की कवर तूट गई है। ऐसे में मिडल क्लास को रुजानी के लिए मोदी सरकार चुनावी से पहले उनकी लिए सोगादों की जड़ी लगा सकते हैं। जिसमें इंकम टेक्स से राहत प्रमुख है। अब ऐसे में आप सबके मन में यही सवाल उफ रहा होगा। कि बजट पेश कैसे होता है। तो यहां मैं आपको कुछ पॉइंट्स के माध्यम से समझा देती हूँ। पॉइंट नमबर वन सब्चे पहले वित मंत्राले एक सर्कूलर जारी कर्व। सभी मंत्रालों राज्य केंद्र शार्षिष प्रदेशों स्वाई संस्थानों को नए साल के लिए एस्टिमेट बनाने के लिए कहता है। उन्हें नए साल के लिए अनुमान देने के अलावा पिशले साल की घर्च और आमदनी का ब्योरा भी देना होता है। पॉइंट नमबर टू एस्टिमेट मिलने के बाद केंद्र सरकार के आला अफसर उसकी पड़ताल करते हैं। इस पर संबंदित मंत्रालों और वियाई विभाग के अधिकारियों की गहन चर्चा होती है। इ गौर करने के बाद विभागों को उनके खर्च के लिए राज़सों का आवंटन करता है। राज़सों और आर्थिक मामलों का विभाग हाला तो की गहराई को समझने के लिए किसानों और छोटे कार्योबारियों के प्रतिनिद्यों और विदेशी संसागत निवेशिकों से संपर्क करता है। प्रधानमंत्री से भी बात करते हैं। पॉइंट नमबर फाइफ बजट पेश होने से कुछ तिन पहले हलवा सेर्मनी होती है। इस बड़ी से कढ़ाई में तयार किया जाने वाला हलवा विद्मंत्रवाले के स्टाफ में बाटा जाता है। इसी के साथ बजट की छपाई प्रक्रिया शुरू होती है। प्रक्रिया में लगे अधिकारी और सपोर्ट स्टाफ बजट पेश होने तक मंत्रवाले में ही रहते हैं। इस विद्वर्ष के बजट की प्रिंटिंग नहीं हुई और संसस सदश्यों को उसकी सौफ्ट कॉपी दी गई। पॉइंट अंबर 6 विद्मंत्री आम बजट को लोकसभा में पेश करते हैं। 2016 तक तो ये बजट फरवरी के अंतिम दिन पेश होता था। लेकिन 2017 से ये हर साल एक फरवरी को पेश होने लगा। इस साल पहली बार बजट के सभी दस्तावेश। जूनियन बजट मुबाइल पर उपलप्त कराए गए। देश के बजट को लेकर के अगर आप उतनी कोई राय हमारे साजा करना चाहते हैं तो कमेंट वाक्स में कर सकते हैं। तब तक के लिए यूही देखते रही है यूक्चर।